Hello and welcome to foodfied, जहाँ पे मैं और आप मिलकर बनाते हैं कुछ हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपीज़। और आज की हमारी सुपर टेस्टी रेसिपी है स्टफ्ड सूजी का चीला। जी हाँ, यहाँ पे हमने स्टफ़ करा है आलू का मसाला इन सूजी का चीला। तो ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, आप ज़रूर ट्राई करें इसे। तो इसके लिए हमने लिया है आधा किलो सूजी और आपको जैसे ज़रूरत लगे आप उस उतनी क्वांटिटी में इसको ले सकते हैं। मुझे आधा किलो चाहिए थी तो मैंने आधा किलो का बनाया है। साथ ही हमने डाल दिया है इसमें नमक और आधा छोटा चम्मच हमने डाला है इसमें baking soda. फिर हमने डाली है इसमें छाछ। अगर आपके पास छाछ नहीं है तो आप दही डाल सकते हैं और थोड़ा सा पानी आप यूज़ कर लें तो वो ऑटोमेटिकली वो छाछ बन ही जाएगी उसके अंदर। तो आप छाछ या दही कुछ भी आप यूज़ कर सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल है। और इसको एक बैटर हम बना लेंगे, इसका अच्छे से मिक्स कर लेंगे, बिल्कुल भी लम्स हमें इसमें नहीं रखने हैं। और इसको अच्छे से मिक्स करके हम इसे दो घंटे के लिए छोड़ देंगे रेस्ट करने के लिए, फर्मेंट होने के लिए। तो इसे ढककर हम दो घंटे के लिए फर्मेंट कर लेंगे। तब तक हम बना लेते हैं हमारा मसाला। तो यहाँ पे तीन चम्मच हम ले रहे हैं तेल और इसमें मैं एक छोटा चम्मच डालूँगी राई। तो तेल को हम गरम कर लेंगे और इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच राई का। और फिर हम इसमें डालेंगे कटे हुए प्याज, हरी मिर्च और करी पत्ते। तो प्याज यहाँ पे हमने दो कप लिए हैं, आपको जितनी क्वांटिटी में मसाला चाहिए आप उस अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तीन से चार हमने हरी मिर्च ली हैं और आठ से नौ हमने करी पत्ते लिए हैं और इसको अच्छे से पका लेंगे जब तक कि प्याज जो हैं वो अच्छे अच्छे से नहीं पक जाते हैं, गोल्डन नहीं हो जाते हैं, तब तक हमें इन्हें पका लेना है। तो हमने इसे ढक दिया है और ढककर हम इसे पका रहे हैं। तो बीच बीच में हम चलाते रहेंगे ताकि प्याज जो है वो बीच तले में लगे नहीं और हमारा मसाला जो है वो परफेक्ट बनकर आए। तो बस आप बीच बीच में इसको चलाते रहें और इस तरीके से पका लें इसको। तो बहुत इजी है इसका मसाला बनाना भी, बहुत सारी रेसिपीज़ में मैंने बनाया भी है और अलग से भी मैंने आलू के मसाले की रेसिपीज़ डाल रखी हैं, आप उनको भी चेक कर सकते हैं। साउथ इंडियन आलू मसाला भी है और काफ़ी मैंने ऐसी रेसिपीज़ भी बना रखी हैं जिसमें मैंने अलग अलग तरीके से आलू मसाले बनाए हैं। तो अब हम प्याज में डाल देंगे डेढ़ चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ा सा नमक और इससे अच्छे से हमें मिक्स करना है। तो आप देख सकते हैं ये थोड़ा मैंने तेल कम यूज़ करा है और हमारा जो मसाला है वो थोड़ा सा ड्राई ड्राई सा है। जो मसाले हमने सूखे मसाले डाले हैं उनको मिक्स करने के बाद ये थोड़ा सा और ड्राई हो चुका है और हमें ऐसा ही मसाला चाहिए। अभी मैं थोड़ा एक चम्मच मैंगो पाउडर डाल रही हूँ, लाइक अमचूर पाउडर, और ये मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी। तो हमें ऐसा ही ड्राई मसाला चाहिए क्योंकि हमें स्टफ़ करना है और अगर आपका मसाला जो है वो एकदम ढीला ढीला सा रहेगा तो आपकी टिक्की जो है वो बन नहीं पाएगी ढंग से। और इसमें मैंने डाल दिए हैं सात से आठ बॉइल्ड एंड मैश्ड पोटैटो और इसमें थोड़ा सा मैं नमक और डालूँगी क्योंकि आलू में मैंने नमक नहीं डाला था बॉईल करते टाइम। काफ़ी रेसिपीज़ में मैं बॉईल करते टाइम आलू में ही आ, नमक डाल देती हूँ तो उसमें वो आलू जो है नमकीन हो जाता है, बट इसमें मैंने नहीं डाला था तो मैं थोड़ा नमक इसमें डाल रही हूँ और इसको अच्छे से मैं कर दूँगी मिक्स। तो ये लीजिए अच्छे से मिक्स हो गया है। और थोड़ा सा मेरे पास कटा हुआ धनिया है तो वो भी मैं डाल देती हूँ और इसको मैं अच्छे से मैश कर लूँगी एक मैशर से, ताकि जो जितने भी आलू हैं अच्छे से मैश हो जाएं। और जब हम इसको स्टफ़ करेंगे हमारे चिल्ले में तो हमें कोई भी दिक्कत नहीं आए, आराम से अच्छे से ये बन जाए। तो बस इसी तरीके से आपको मिक्स कर लेना है और अच्छे से मैश कर लेना है। तो छोटी छोटी सी टेक्निक्स होती हैं, छोटे छोटे सी चीज़ें हमें करनी पड़ती हैं, बट जब जिस इसका रिज़ल्ट जब निकल कर आता है लाइक बहुत ज़्यादा अच्छा बनता है ये, तो आप ज़रूर ट्राई करें इसे। और अभी हम क्या करेंगे, थोड़ा सा तेल हम लगा लेंगे तवे पे या किसी भी फ्राइंग पैन में आप कर लें ये, और फिर हम इस पर थोड़ा सा बैटर इस तरीके से स्प्रेड कर देंगे। तो थोड़ा सा हमने मोटा रखा है लेयर क्योंकि हम इसमें आलू स्टफ़ कर रहे हैं। अगर पतला रखेंगे तो वो बीच में टूट जाएगा जब हम उसे अलट पलट करेंगे। तो अभी हम दिख, मैं दिखाती हूँ आपको मसाले का क्या करना है। तो इस तरीके से आप हथेली में मसाले को लेके और ऐसे फैला लें, जितना बड़ा आप चिला बना रहे हैं उतना बड़ा आप फैला लें, क्योंकि हमें हर बाइट में आलू मसाला चाहिए, इसलिए मैं थोड़ा सा ज़्यादा इसको फैला रही हूँ। और जितना आप किस आपके हाथ की साइज़ है उतना ही बना लें चिल्ला, ताकि आप आराम से आसानी से इसको हाथ पे फैला सको। और ये लीजिए हमने रख दिया है आलू का मसाला चिल्ले पे, और सेकंड लेयर हम बना रहे हैं आलू के मसाले को हम अच्छे से कवर कर देंगे इस तरीके से, ताकि ये बाहर नहीं निकले और अंदर में अच्छे से स्टफ़ हो जाए। ये लीजिए बिल्कुल तैयार हमारा स्टफ़ आलू चिल्ले का जो हम चिल्ला बना रहे हैं <laughs> वो एकदम तैयार है। बस इसको अलट पलट के आपको सेकना है, अच्छे से इसको सेक लें जब तक ये दोनों साइड से क्रिस्पी नहीं बन जाता। थोड़ा सा हम तेल लगा देंगे और ताकि इसके किनारे हैं जो वो और अच्छे से क्रिस्प हो जाएं। तो ढक के हमने इसको पकाया है। देखिए आप देख सकते हैं ऊपर से एकदम ड्राई हो गया है, मतलब ये पक गया है ऊपर से भी। तो अब बस अलट पलट के हम दोनों तरफ से इसको सेकेंगे इस तरीके से। और थोड़ा सा ये साइड से एक पूंछ निकल आई है इसकी, बट डोंट वरी, बहुत टेस्टी है। तो आप ज़रूर ट्राई करें इसे और मुझे बताएं आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और बनाते रहें ऐसे ही डिफरेंट डिफरेंट नए नए आप जो भी रेसिपीज़ बना रहे हैं। अगर आपके पास अच्छे और अच्छे आइडियाज़ हैं तो प्लीज़ उनको मेरे साथ शेयर ज़रूर करें, ताकि उनको उनका भी मैं वीडियो बनाकर आप आपके नाम के साथ आप भेज सकते हैं मुझे, मैं आपका नाम भी लूँगी उसके में और आपकी ही रेसिपी मैं इसमें ज़रूर डालूँगी अपने चैनल पे। तो ज़रूर भेजें मुझे और मुझे बताएं आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं। Thank you.